नमस्कार दोस्तों, मैं हूं नीरज और आप देख रहे हैं Grow My India. दोस्तों, अभी मैं हूं पटना जिला के बिहटा स्टेशन के नज़दीक एक बकरी फार्म में। लगभग दो साल पहले इन्होंने गोट फार्म की शुरुआत की थी और अभी मात्र इनके पास पंद्रह बकरियां हैं। कुछ बड़े प्रजाति की है तो कुछ बरबरी है। दो साल पहले तो इन्होंने शुरू किया था, लेकिन काफ़ी अभाव था इनके पास जानकारी का। यही वजह से, इसी कारण से इनके पास बच्चे आते गए और बच्चे की मोर्टिलिटी होती चली गई और लगभग इनके पास, इनके फार्म में लगभग सौ बच्चों की मौत हो चुकी है। अब जा कर के धीरे धीरे सुधरा है हालत और कुछ बच्चे अब आए हैं। अब बारी है इस फार्म के ऑनर मनोज राय जी से बात करने की। तो स्वागत है सर हमारे यूट्यूब चैनल पर आपका।
सर आपका भी मेरे फार्म पर बहुत बहुत स्वागत है।
सबसे पहला सवाल जो है सर मेरा ये रहेगा कि आपने दो साल पहले बकरी फार्म की शुरुआत की, लेकिन आपके पास बकरियां बहुत कम हैं। तो जब हमने पूछा कि ऐसा क्यों, तो आपने बोला कि लगभग सौ बच्चे की मोर्टिलिटी हमारे इस फार्म में हो गई है। ऐसा क्यों हुआ?
सर जैसे कि जब शुरू में हम जब दो दो हज़ार उन्नीस में जब फार्म को शुरुआत किए थे तो नॉलेज हमारे पास नहीं था, मगर जैसे कि धीरे धीरे अब तो सुधार हो गया। और करीब करीब हमको सौ से ऊपर बच्चे और बकरी का नुकसान हुआ है।
बकरी भी का भी नुकसान हुआ आपको?
कुछ बकरी भी नुकसान हुआ है सर। और हम तो इतना थक गए थे कि हम बंद करने के कगार पर चले गए थे, मगर कुछ लोगों को सहानुभूति के चलते हमको जैसे कि फिर से शुरू किए और आज अच्छे एथी पर चले गए हैं। अब बच्चे की मृत्यु दर नौ के बराबर है। अभी तक जो कि छः महीना के अंतराल में एक भी बच्चा मेरा नहीं मरा है।
यानी कि पिछले डेढ़ साल में जो भी बच्चे हैं सारे की सारी मोर्टिलिटी हो गई है, लेकिन पिछले छः महीना में जो हुआ है वो एक भी मोर्टिलिटी नहीं हुई है। जो भी कमी थी आपने अपनी कमी को पूरा किया है।
सर जैसे कि छः महीने जैसे कि डेढ़ साल के डेढ़ साल तो नुकसान में ही गए हम, करीब करीब एक से डेढ़ लाख के नुकसान में गए, मगर अब ऐसा बात नहीं है। अब बहुत बढ़िया सा फार्म मेरा चल रहा है और नहीं बकरी की और नहीं बच्चे की मौत हो पा रही है, बहुत बढ़िया चल रहा है।
सही बात है दोस्त, अगर जानकारी आपके पास है तो आप निश्चित सफल होंगे। अगर जानकारी नहीं है और किसी भी बिजनेस में हाथ डाल देंगे तो असफलता निश्चित है। लेकिन उसी में बहुत लोग होते हैं कि हताश होकर, निराश होकर के छोड़ देते हैं। लेकिन कुछ लोग होते हैं कि अपनी गलतियों से सीखते हैं। इन्होंने सीखा अपनी गलतियों से कि कहाँ हमसे गलती हो रही थी। बहुत सारे विशेषज्ञ से इन्होंने सलाह लिया और आज छः महीना से कोई मोर्टिलिटी नहीं हुई। तो आपके पास सर कौन-कौन सी प्रजाति की बकरी है और शुरुआत कौन-कौन सी प्रजाति से किए थे आप?
सर जैसे कि हम सबसे पहले मात्र छः बकरी ब्लैक बंगाल से शुरू किए थे। उस करीब करीब दो तीन महीना उसको रखें। उसके बाद हमने जमुनापरी, बिट्टल और सिरोही तीन नस्ल को लाए थे हमने। उसके बाद फिर छः महीना के बाद बरबरी लाए।
पाँच से सात प्रजाति की बकरी का नाम आपने लिया, तो डेढ़ साल दो साल आपका हो गया इस गोट फार्म में, तो काफ़ी अनुभव भी हो गया है कि प्रजाति के विषय में कि कौन सी प्रजाति बेहतर है बिहार के क्लाइमेट के लिए। तो आपने बड़े प्रजाति का भी नाम लिया और छोटे प्रजाति का भी नाम लिया, तो उनमें से सबसे बेहतर फार्मिंग की दृष्टि से अगर देखा जाए तो कौन सी प्रजाति रही है?
सर जैसे कि इसमें अगर हल्का फुल्का भी चरागाह है तो ब्लैक बंगाल सबसे उत्तम है और उसके बाद बरबरी है और पालने वाले तो लोग बहुत से प्रजाति पालते हैं।
अभी तो सर पाले हैं बड़ा वाला प्रजाति के।
सर जी कि बड़ा वाला प्रजाति में सर थोड़ा सा यही अथी होता है कि साल में एक ही बच्चा दे पाता है और जो कि जो मार्केट में डिमांड है तो बड़े जानवरों का डिमांड नहीं होता है। और क्योंकि सर जो कि हम लोगों का जो मार्केट है, जो छोटा मार्केट है और वहाँ छोटा छोटा ही अथी कटता है, पंद्रह किलो, बीस किलो, तीस किलो। और बड़े बड़े जब बच्चे का तो आप जो बधिया नहीं करिएगा तो आपको कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो सर बधिया करा कर बेचिएगा तो सत्तर किलो, अस्सी किलो चला जाएगा। तो जैसे कि बकरीद में ही निकल पाएगा, ऐसे बेचना भी उसको मुश्किल होता है।
आपके पास सर लगभग अभी फ़िलहाल तोतापरी भी है, बिट्टल भी है, बरबरी भी है, ब्लैक बंगाल भी है और ब्रीडर आपने बरबरी का ही रखा है। तो बरबरी तो छोटी प्रजाति की बकरी होती है और बड़ी प्रजाति का आपके पास भी है, तो मीटिंग उसी से करवाते हैं आप?
सर जैसे कि जो जो बड़े प्रजाति के जो बकरी थे, जो हमारे पास जमुना पारी का ब्रीडर था और जो मेरा जो बड़ा प्रजाति का जो भी है, जो सब प्रेग्नेंट है, वो चला गया है दूसरे फार्म पर। वो जैसे कि बिहटे में एक है हमारे मित्र जय गोविंद जी, उन्हीं के पास चला गया है उनके पास। और अभी हम फ़िलहाल जो कि अभी जो भी है, जो ब्लैक बंगाल और बरबरी का ही अथी कराना है, पाल धराना है, तो ये बरबरी रखे हुए हैं।
अच्छा अच्छा, यानी कि जो भी बड़ी प्रजाति की आपके पास बकरी है उसका गर्भधारण करवा चुके हैं अपने ब्रीडर से जो जमुना परी का आपके पास था, जो आप अभी आप अपने दोस्त को दे चुके हैं।
जी। जी।
तो फिलहाल अभी बरबरी का है जो आपका ब्लैक बंगाल और बरबरी जो बकरियां आपके पास है, गर्भधारण करवाना है, इसलिए अभी फ़िलहाल वो रखे हुए हैं।
जी। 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 जी।
तो भोजन का क्या व्यवस्था है और क्या क्या आप उनको खिलाते हैं?
सर जो कि भोजन में हम तो जो कि गेहूँ, चना और मसूर तीनों का मिक्स भूसा देते हैं।
प्रति बकरी कितना सर?
सर जैसे कि बकरी प्रति बकरी मोटा मोटी वही आधा किलो के आसपास खा जाता है भूसा और फिर वही जो कि हरा चारा देते हैं। अभी हमारे पास जिनोरा और ऐसे हम लोग मसूरिया कहते हैं, वो भी।
जी जी, हर हर जगह अलग अलग, कोई ढट्टा कहता है तो कोई मसूरिया कहता है तो कोई जिनोरा कहता है, कोई बाजरा भी उसको कहता है।
हाँ। हाँ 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 हाँ। तो हम वही करीब करीब आठ दस कट्ठा लगाए हुए हैं, वही जो है कि अभी देते हैं। और अभी सब बकरी वही खा रहा है अभी फ़िलहाल।
सर तो अभी आपके पास कितनी बकरियां हैं और कितने बच्चे हैं?
सर अभी हमारे पास सत्रह बकरी हैं और पांच बच्चे हैं, जिसमें तीन गो जो कि बरबरी का है और एक ब्लैक बंगाल का है और एक सिरोही का है।
और दो साल से आपका ये फार्म है, तो दो साल उस पीरियड में आपने डेढ़ साल तो आपको नुकसान भी सहना पड़ा आपको। तो छः महीना के पीरियड में कोई बच्चे आप बेचे हैं कि नहीं?
सर छः महीने के पीरियड में दो तीन तीन को ब्लैक बंगाल का खस्सी बेचे थे और जो भी पाठी होता है तो हम कोशिश करते हैं कि उसको अपने ही फार्म में रख लें।
यानी कि खसी, जो खस्सी है ब्लैक बंगाल का वो तीन गो बेचे हैं आप, और जो भी पाठी है तो कुछ आपके अपने खुद के फार्म के हैं।
हम्म। हाँ हाँ जो भी है, जो बच्चा है जो हमारे खुद फार्म के हैं।
तो वैक्सीनेशन इस सब इस सब का किए हैं कि नहीं?
हाँ सर, वैक्सीनेशन करते हैं।
वैक्सीनेशन करते हैं, बहुत टनाका आवाज़ निकाला है, यानी मतलब कि आपके पास व्यवस्था है उसका।
सर व्यवस्था है सर कि करीब करीब तो पशुपालन से ही हो जाता है और जो नहीं हो को, कोई ऐसा वैसा नहीं होता है तो कोई बहुत से मित्र होते हैं उनसे कहने पर वो लोग करवा देते हैं।
ये जो बकरी फार्म बनाए हैं अपने खर्च पर बनाए हैं या सरकार से के द्वारा मिला है?
<coughs> सर जैसे कि पहले तो हम अपने चालू कर दिए थे और चालू करने के बाद जैसे कि एक दिन हम गए हुए थे इसी पटना पशुपालन में, तो वहाँ बकरी के लिए हमको जानकारी मिला, तो हमने आवेदन करने गए, तो आवेदन करने के लिए बोले कि पहले ट्रेनिंग करना होगा, तो हमने फिर ट्रेनिंग किया और ट्रेनिंग के बाद अप्लाई किया और अप्लाई किए तो मेरा स्वीकृत भी हुआ।
तो स्वीकृत हुआ तो बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं कि अप्लाई तो कर देते हैं लेकिन होता नहीं है उनका, तो क्या कुछ प्रोसेस या कुछ पैसा भी देना पड़ा था क्या?
सर देखिए, ऐसा नहीं है कि नहीं होता है, और जो अप्लाई करते हैं उनको होता है, मगर उसमें सीट सीमित होता है। सर जी मान के चलिए कि सौ को सीट है, दो सौ आदमी हैं तो सौ को कहीं देना है, और जैसे कि पदाधिकारी का भी मजबूरी है कि सौ को देना है। सर मानते पटना जिला में हुआ कि सौ सौ बकरी का फॉर्म सेक्शन करना है तो सौ अब आवेदन हो गया दो सौ, तो सौ को ही करना है, तो प्राथमिकता के अनुसार पर ऐसा होता है पहले या पहले पाओ। और कुछ पदाधिकारी लोग भी मदद करते हैं जो देखते हैं कि चला रहा है या कर रहा है या करने योग्य है, या करने के पहले एक आध बार पशुपालन पदाधिकारी जो भी होते हैं जो आते हैं विजिट करने के लिए ज़मीन, तो देखते हैं कि नहीं। अगर मान के चलिए कि आपका है कि ऐसे ही एक ढेर ऐसा होता है सर कि सिर्फ का,
लेकर हाँ, लखा पैसा लेकर ख़त्म कर देता है।
मगर वो वो भी देखते हैं कि ये करने वाला है तो करने वाला का पहला प्राथमिकता देते हैं। और रहा लेन देन का पैसा कौड़ी का, तो ऐसा कोई बात नहीं है। फार्म जब खोल रहे हैं तो कम से कम सर नौ साल दस साल का तो ये प्रोजेक्ट ज़रूर है। अब ये नहीं ना है कि धान रोप दिए अगला सीजन में काट लिए खेत छोड़ दिए, ऐसा बात नहीं है। कम से कम जो है कि अपना नहीं है तो नौ साल दस साल का किसी ज़मीन वाले से लीज पर लीजिए और उस पर काम कीजिए, तब ये नहीं कि अब जो कि कह दिए बना लीजिए, अगला साल कहेगा कि छोड़ दीजिए, तो सर ये झोपड़ी थोड़ी है कि हम कबाड़ के लेके चले जाएंगे।
सही बात है। तो आपको कितना पैसा मिला था?
सर हमको चालीस प्लस दो का सब्सिडी मिला था। ये चार लाख का प्रोजेक्ट है दो लाख रुपया सब्सिडी मिला था और हमने स्वयं लागत डाले थे और स्वयं लागत में हमको दो लाख सब्सिडी मिल गया था।
अभी देखें कि आपके फार्म में कुछ देसी मुर्गियां भी हैं, तो उसको रख, क्यों रखे हैं?
सर जैसे कि देसी मुर्गी रखने से एक फ़ायदा ये होता है कि जो भी उसमें आगंतुक कीड़े मकोड़े होते हैं उसको खा जाते हैं और कोई उसको रखने के रह, रहने के लिए कोई अलग सा व्यवस्था करने का ज़रूरी नहीं है, ये उसी बारे में रह जाते हैं सर। और जो मेरा भूसा का स्टॉक है तो ऐसे भी भूसा में बहुत सा होता है कि कीड़ा हो जाता है तो मुर्गी वो कीड़ा को चुन कर ये खा जाता है और मुर्गी को अलग से एक्स्ट्रा खाना देने की आवश्यकता नहीं होती है और उसी पर वो हमको और सर कम से कम दस मुर्गी है तो हमको कम से कम दो हज़ार रुपया का मंथली इनकम दे देता है।
यानी कि आपका दस मुर्गी है तो दो हज़ार मंथली का इनकम दे देता है, यानी खर्चा वर्चा थोड़ा बहुत मिला जुला करके मेंटेन करता है।
हाँ सर, मेंटेन जो खर्चा वर्चा मेंटेन कर देता है।
आगे क्या योजना है सर आपकी?
सर आगे की योजना है इस फार्म को और थोड़ा विस्तार करेंगे, कम से कम सौ ले जाएंगे और अभी और फिलहाल जो कि आगे सेट बनाने जा रहे हैं, बनेगा और सर कम से कम हमको सौ ले जाना है। क्या है कि अब हमको सर नॉलेज न रहने के चलते नुकसान हुआ, मगर सहयोगी मित्रों के चलते हमको जो कि अब जो कि नुकसान नहीं हो रहा है और इस फार्म को और विस्तार करना चाहते हैं।
तो जो जिन सहयोगी मित्र जो आपको हेल्प किए हैं, आपको मोटिवेट किए हैं, डिमोटिवेट तो हो गए थे आप, तो मोटिवेट किए हैं जो आपको, तो उनका नाम थोड़ा हमारे दर्शकों को भी बता दीजिए।
<coughs> सर ऐसे ही हम एक दिन जा रहे थे पुनपुन से छतना वाला रोड में, तो एक फॉर्म देखे तो वहाँ जो कि पूछे तो पता चला कि विपिन जी क्या है, तो उनसे थोड़ा संपर्क तो था, मगर एक दिन ऐसे ही फ़ोन पर बात कर रहे थे कि देखिए ना विपिन सर से मेरा तो बच्चा बहुत नुकसान हो रहा है। तो बोले कि मनोज जी ऐसा कीजिए आप, जैसे कि थोड़ा एक दो दवा है जो आप देकर देखिए बच्चा का तो मृत्यु दर हो सकता है कि कम जाए। और सर वो दवा जो हमको दिए, जो बच्चा देता है उसी दिन से बिमरल ए टू जेड चला देने के लिए सलाह दिए और वो हम देने लगे तो सर अभी तक तो एक भी बच्चा का मृत्यु नहीं हुआ है। और मृत्यु का होने का कारण रहता था सर कि बकरियों का दूध कम और बच्चा सही ढंग से दूध पी नहीं पाता था और पेट नहीं भरता था, इसलिए बच्चा मर जाता था। और विपिन जी के सलाह से हमने दवा दिए तो सर मेरा बच्चा अब नहीं मर रहा है।
नहीं मरता। तो दोस्तों बहुत अच्छी बात बताई, अपनी पूरी अनुभव को खुलकर बताया आपके सामने। उम्मीद है इनसे ज़रूर लाभ लेंगे। जो भी इनके इनसे गलतियाँ जो हुई थी वो भी ये बताएं आपको। तो आज की जानकारी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ दोस्त सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो इस तरह के और भी अपडेट जारी रहेंगे, तो बने रहिएगा grow my India YouTube channel के साथ। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।